नमस्कार दर्शकों, मैं ज्योति शर्मा स्वागत अभिनंदन करती हूं आप सभी का हमारे बेहद विशेष कार्यक्रम वैदिक गुरु में। हमारे आज के इस एपिसोड में हम बताएंगे कि कैसे नंबर्स के माध्यम से हमारे स्वभाव के बारे में पता चलता है। नंबर्स बताते हैं कि कैसा होता है व्यक्ति का चरित्र और कैसा रहेगा आपका आने वाला समय। और इस बारे में तमाम जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Mayank Chaturvedi जी। चलिए सबसे पहले मिलकर मयंक जी का स्वागत करेंगे। मयंक जी, बहुत स्वागत करूंगी कार्यक्रम में आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद ज्योति जी।
तो बिल्कुल दर्शकों, हमारे आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत की जाए, आप सभी को बता दें कि आज हमारी चर्चा होने वाली है numerology को लेकर। क्या होती है numerology, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। मयंक जी, जैसा कि कहा कि numerology को लेकर हम आज चर्चा करेंगे, लेकिन अगर सबसे पहले बात की जाए numerology की, तो हमारे दर्शक कैसे समझे क्या होती है numerology? मैं चाहूँगी इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जी ज्योति जी, numerology जैसा कि नाम से ही समझ में आता है कि कुछ नंबर्स और उसकी स्टडी। जब हम नंबर्स की स्टडी जब हम करते हैं, हमारी Vedic Astrology में एक वैदिक स्टडीज़ जो हमारी रही हैं उसमें कई सारे ऐसे तरीके हैं जिसके थ्रू हम प्रेडिक्शंस जो है कर सकते हैं। उसमें से एक तरीका है numerology का, जिससे कि हम आदमी के जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें जो भी नंबर्स हम अब निकल के आते हैं, there is मतलब स्पेसिफिक कैलकुलेशन, एक स्पेसिफिक कैलकुलेशन है। उस कैलकुलेशन के माध्यम से जो भी नंबर्स निकल के आते हैं उनके अलग-अलग सबके स्वभाव, सबकी मतलब पर्सनैलिटी, सबकी डेस्टिनी के बारे में उससे काफ़ी कुछ मालूम पड़ता है और उसी स्टडी को ही हम जो numerology.
जी बिल्कुल मयंक जी, जैसा कि आपने कहा कि उसी स्टडी को हम numerology कहते हैं, लेकिन अगर हम बात करें जैसे ज्योतिष की अगर बात की जाए, अगर हम किसी के जन्म अ, समय लेते हैं, जन्म तिथि लेते हैं, जन्म स्थान के बारे में जानते हैं, तो हम उसकी कुंडली के हिसाब से बता सकते हैं कि उसका आने वाला समय किस तरह का होगा। तो क्या numerology के माध्यम से भी ये बताया जा सकता है कि सामने वाले व्यक्ति का आने वाला समय किस तरह का होगा?
जी बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
आ, जो देखिए ज्योति जी, जो हमारा वैदिक जो भी हमारे के टर्मिनोलॉजीज रही हैं उसमें आ, अब डेस्टिनेशन हमारी एक है, किसी भी जगह पर पहुंचने के कई माध्यम हो सकते हैं। तो numerology, एस्ट्रोलॉजी, ये सब उन्हीं माध्यम में से एक माध्यम है। मतलब क्या फॉर एग्जांपल if अगर आपको किसी जो डेस्टिनेशन पर जाना है, उस वहाँ जाने के तमाम रास्ते होते हैं। बाई एयर आप जा सकते हैं, बाई ट्रेन जा सकते हैं, बाई रोड जा सकते हैं।
जी।
उसी तरीके से अगर हमको आने वाले समय के बारे में या किसी व्यक्ति के बारे में, उसके व्यक्तित्व के बारे में, आगे प्रेडिक्शंस के बारे में अगर हमको जो जानना है तो उसके अलग अलग मतलब क्या माध्यम हैं। उसमें से एक मतलब numerology है, एस्ट्रोलॉजी है, टेरो कार्ड्स है, पामिस्ट्री है, ये सभी वो माध्यम है जिससे कि हम वहाँ तक पहुँच सकते
जी बिल्कुल मयंक जी, तो अगर बात की जाए numerology के बारे में तो सबसे पहले अगर शुरुआत की जाए नंबर वन से, तो किस तरह के होते हैं नंबर वन के जातक, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
हैं। नंबर वन जैसे कि इटसेल्फ बताता है, नंबर वन नंबर वन ही होता है। आ, वो राजा होता है। आ, राजा के जो भी व्यक्तित्व हैं वो सभी उसमें शामिल होते हैं। जैसे कि राजा क्या नाम है, कम्युनिकेट अच्छा करता है, राजा अच्छा लीडर होता है। अगर वो अच्छा लीडर नहीं होगा तो फिर वो राजा के स्थान पर मतलब बैठने के योग्य नहीं होगा। तो एक नंबर वाले जो होते हैं वो अच्छे लीडर हैं, उनका कम्युनिकेशन अच्छा है, थोड़े से गुस्से वाले होते हैं, क्योंकि जो राजा जो है वो किसी की ज़्यादा सुनते भी नहीं हैं।
सुनते नहीं है। जी
तो उसके अलावा आप देखा जाए तो देशभक्त होते हैं राजा, दयालु काफ़ी होते हैं, क्योंकि अगर राजा जो है दयालु नहीं होगा तो फिर कोई मतलब मतलब वो फिर आगे मानवता के जो काम होते हैं वो वो नहीं कर सकता है।
जी
उसके अलावा चूँकि राजा एक जो सुप्रीम पर्सनैलिटी ही होता है तो वो कहीं ना कहीं अपनी बातों को ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर पाता, तो इसलिए उसके अपने जो खास लोग होते हैं वो बहुत कम होते हैं।
जी
तो वो अपनी बातों को ज़्यादा नहीं बता पाने का अंदर ही अंदर क्या घुटते भी रहते हैं थोड़े से, वो भी हैं। एक अलग जो पहचान तो होती ही है राजाओं की, है ही। लाइफ उनकी बहुत ही जो है लग्जरियस रहती है, ऑब्वियस है, किसी से जो है डरते नहीं है ज़्यादा, वो कभी भी जो है संतुष्ट नहीं होंगे, क्योंकि राजा हर समय अपनी जो भी बाउंड्रीज़ है उसको बढ़ाना चाहता है, उसको आगे लेके जाना चाहता है, उसका विस्तार करना चाहता है। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने आस पड़ोस के लोगों को आ, आ, क्या कॉन्कर करने की, उनको आगे बढ़ाने की वो कोशिश करेगा। तो वो और इसी तरह वो जो धीरे धीरे अपने जो प्रोग्रेस की तरफ और बढ़ते हैं, जो उनको एक्वायर होता है उसके बढ़ते हैं। ये कुछ है।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमने बात की कि किस तरह का होता है जो नंबर वन का जातक होता है, मतलब जिनका जो अंक होता है वो एक होता है, उस जातक का जो स्वभाव है वो किस तरह का होता है, किस तरह के व्यक्तित्व का होता है। चलिए अब बात करते हैं नंबर दो और नंबर तीन के बारे में। जी मयंक जी।
आ, राजा के बाद जो है नंबर ऑब्वियसली रानी का आता है, तो नंबर दो जो है रानी का है। आ, रानी का जो नेचर होता है वो थोड़ा सा जो है सॉफ्ट होगा होता है, वो वो जो डिपेंडेंट रहती हैं जो है राजा के ऊपर, अनटिल अनलेस कोई अनहोनी ना हो जाए कि उनको जो मतलब संभालना पड़े। आ, वो काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, इमोशनल ज़्यादा होंगे। उनको जो तारीफ़ सुनना, क्योंकि उनके आसपास काफ़ी जो लोग रहते हैं जो कि उनकी सेवा में ही लगे रहते हैं, उनको तारीफ़ सुनना काफ़ी पसंद रहता होता है। वो जल्दी, चूँकि जो रानी है इसलिए वो जल्दी जो मिक्सअप नहीं हो पाते हैं किसी से वो, और लेकिन जिससे भी मिक्सअप हो जाते हैं वो उसके साथ फिर बहुत ज़्यादा ही खुल जाते हैं उसके साथ। वो हमेशा जो दिल से सोचते हैं, दिमाग उनका चलता है लेकिन वो जैसे सोचते हैं कभी भी नाम के पीछे नहीं भागते, क्योंकि उनको मालूम है कि उनका नाम जो भी होना होगा वो राजा के माध्यम, तो इसलिए वो सहयोगी अच्छे होते हैं। वो किसी के साथ काम अच्छा कर सकते हैं, किसी के अंडर में काम अच्छा कर सकते हैं। और थोड़ा सा जो रानी का स्वभाव ये भी होता है कि एक फ्लॉ इसमें ये भी है कि वो बहुत जल्दी अपनी बात से जो बदल जाते हैं, आ, उनमें जो ठहराव वाली बात कि नहीं होती है, अपनी बात पर वो जो टिके नहीं रहते हैं और जहाँ पर भी उनको ज़रूरत होगी वो अपने मतलब के हिसाब से अपनी बात से बदल जाएंगे। राजा और रानी के बाद नंबर आता है जो गुरु का।
जी।
आ, क्योंकि जो भी गुरु होते हैं हमेशा कहा गया है कि उनका स्थान ऊंचा ही हमेशा ही माना गया है। तो नंबर तीन पर जो गुरु आते हैं, गुरु आ, हमेशा जो नॉलेज को जो डिनोट करते हैं। गुरु हमेशा एक जो ग्रोथ को, एक स्टेबिलिटी को, एक मैच्योरिटी को जो है सिग्निफाई करते हैं। बहुत अच्छे एडवाइज़र माना जाता है इनको, बहुत अच्छे एडवाइज़र होते हैं। ये आ, इनके अंदर एक बहुत ही जो विशेष जो क्वालिटी है इनकी वो ये है कि वो ज्ञान और पैसा अगर दो होगा वो हमेशा ज्ञान की तरफ ही उनका झुकाव रहेगा, वो कभी भी जो पैसे के पीछे कभी नहीं भागते हैं। सक्सेस उनको जो स्लो स्लो सक्सेस ही होती है, क्योंकि आज के दौर में जो सक्सेस के मायने हमेशा पैसे से ही देखे जाते हैं, तो सक्सेस थोड़ी स्लो है क्योंकि वो ज्ञान की तरफ ज़्यादा रहते हैं। जो गुरु होने के नाते वो किसी प्रकार का जो प्रतिबंध नहीं चाहते हैं अपने ऊपर, वो नहीं चाहते हैं। वो बहुत ज़्यादा जो है पढ़े लिखे होते हैं, बहुत ज़्यादा लाइफ में जो है नॉलेज के पीछे ही, मतलब उनकी पूरी लाइफ जो नॉलेज गेन करने में ही जाती है ज़्यादातर। जो तीन नंबर वाले व्यक्तित्व होते हैं, सामाजिक होते हैं, सोशल इश्यूज़ को बहुत अच्छे से टेक ओवर करते हैं। आ, उनकी जो रिस्पेक्ट काफ़ी होती है सोसाइटी में, जो कि गुरु के नाम से हम देखते हैं। कोई भी काम करेंगे तो वो बहुत ही सोच समझ के करेंगे, उसको बहुत उस पर जो गहन विचार विमर्श करके ही उस काम को करेंगे।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमने जाना कि किस तरह का स्वभाव होता है नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन के जो जातक होते हैं। चलिए अब बात करते हैं नंबर चार और नंबर पाँच के जो जातक होते हैं उनके स्वभाव, उनके व्यक्तित्व के बारे में। जी मयंक जी।
जी, ज्योति जी, नंबर चार, नंबर चार पर अगर हम आते हैं, राजा की दृष्टि से ही अगर इन सभी नंबर्स को जो देखा जाए, एक मतलब समझने का बहुत ही आसान तरीका होता है, मतलब पर्सनैलिटीज़ और नंबर के बारे में। अगर हम जो, जो, जो राजा की दृष्टि से ही अगर जो देखें उसको, चार नंबर राजा को जो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है रानी और गुरु के बाद अपने चेलों की देखा जाए, जो कि उनके लिए उनके कहने से कुछ भी काम कर सकता हो। तो चार नंबर उस कैटेगरी में आते हैं जिन पर कि राजा का हाथ होता है। अब जब किसी पावरफुल आदमी का, किसी राजा का किसी के ऊपर हाथ होगा तो ऑब्वियसली वो आदमी थोड़ा सा जो दबंग हो जाएगा, थोड़ा सा जो खुराफाती हो जाएगा, थोड़ा सा जो गुस्से वाला हो जाएगा, वो बिना सोचे समझे कुछ भी काम कर सकता होगा। वो उसके अंदर जो दंड फन जो हम लोग कहते हैं, साम दाम दंड भेद करके सभी कामों को करने का क्या तरीका होता है वो उसको आता होगा। वो बहुत अच्छा जो है मैनेजर हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली उसके ऊपर राजा का हाथ है तो he need to manage all the things. तो वो जो अच्छा मैनेजर भी माना जाएगा। वो दिमाग से ज़्यादा जो काम करेंगे, जो दिल से कम। और उनके पास हर प्रकार का समाज में बहुत अच्छा नेटवर्क होगा, उनका सोशल स्टेटस उनका थोड़ा बहुत जो दबंग टाइप का होगा कि वो लोगों को जो है डरा धमका के रखते हों, लोगों को परेशान भी हो सकते हैं लोग उनसे कई बार। वो कभी भी लाइफ में जो है संतुष्ट नहीं होते, क्योंकि जो भी राजा के सहायक होते हैं वो अल्टीमेटली चाहते यही हैं कि वो भी उस पद तक पहुँचें, वो भी अपनी ग्रोथ, तो वो हमेशा ग्रोथ के ऊपर ही काम करेंगे, वो ग्रोथ देखना चाहेंगे। पैसा जोड़ने में बहुत जो परफेक्ट होते हैं, वो पैसा बहुत अच्छा जोड़ लेते हैं, अपनी जो मनमानी करते रहते हैं हर समय, जो सुनते किसी की नहीं है, सिर्फ अपनी मनमानी में ही। समाज के जो नियम होंगे वो नियम को जो बिल्कुल नहीं मानते हैं, अपने हिसाब से ही चलना चाहते हैं। और अगर कोई भी उन नियमों को उनसे मानने के लिए फोर्स करता है तो वो उसका बहुत ही जो निर्दयता से उल्लंघन करेंगे उसका। वो ऐसा नहीं होगा कि वो उसकी बात को जो समझ के और फिर अपने कुछ के लॉजिक बताएंगे कि मैं क्यों नहीं मानता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। वो उसको बहुत ही निर्दयता से उसका उल्लंघन करेंगे। इमोशंस उनमें बहुत कम होंगे, क्योंकि अगर इमोशंस होंगे तो राजा के जो थोड़े बहुत के नेगेटिव काम भी एक लीडर को क्या नाम है करने होते हैं, वो उसमें कभी भी उनकी हेल्प नहीं कर सकते। तो इमोशंस उनके अंदर बिल्कुल नहीं होंगे, वो अपनी गलती कभी नहीं मानेंगे। और बहुत ही कंफ्यूज्ड भी रहते हैं, क्योंकि कई बार उनको ये समझ में नहीं आता है कि जो राजा का काम है वो किस तरह से करना है, क्या करना है, क्योंकि वो उनके हेल्पर की तरीके से ही होंगे, तो वो काफ़ी जो कंफ्यूज्ड भी रहते हैं उसमें। ज्योति जी, अब नंबर पाँच पर आते हैं।
जी।
नंबर पाँच, राजा को अपने एक अटेंडेंट, अपने एक जो है मतलब बहुत ही जो विश्वसनीय जो लोग हैं, उनके बाद जो सबसे ज़्यादा प्यारा होता है वो होता है राजकुमार। तो नंबर पाँच पर आते हैं राजकुमार। जो भी राजकुमार की पर्सनैलिटीज़ होंगी वो राजा की पर्सनैलिटीज़ होंगी। आ, राजकुमार है ऑब्वियसली, तो काम करने में उनका बिल्कुल मन नहीं लगता, आलसी होते हैं, काम बिल्कुल नहीं करेंगे। इनफैक्ट पैसा ऑटोमेटिकली आता है उनके पास, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छी होती हैं। एक जो बैलेंसिंग का नंबर है पाँच का, आ, आ, इनके अंदर एक बहुत एक अच्छी क्वालिटी है कि ये कभी भी अपना आपा नहीं खोते हैं। ये चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, क्योंकि कहीं ना कहीं इनके ऊपर एक, इनको ऐसा लगता है कि एक वरदहस्त है इनके ऊपर, वो इनके दिमाग में कहीं ना कहीं एक रहता है। और इनको कई बार अपनी जो लाइफ में ऐसे मौके ज़्यादातर क्या रहते हैं कि कोई ना कोई इनके सपोर्ट में, इनके साथ में जो रहेगा, जो कि इनको आपा नहीं खोने के लिए रहेगा। अपने काम में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत ही मतलब क्या परफेक्शनिस्ट होते हैं ये, आर्टिस्ट बहुत अच्छे होते हैं, अपने हाथ से किए हुए काम जो भी हैं, चाहे पेंटिंग मान लीजिए आप, चाहे मतलब हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड एनीथिंग, इसमें ये बहुत अच्छे होते हैं। आप अगर उन पर जो जाएंगे तो ये पाँच नंबर वाले उन चीज़ों में आपको ज़्यादातर इस फील्ड के लोग पाँच नंबर वाले ही मिलेंगे देखने को।
जी। जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमने जाना कि एक से लेकर पाँच तक के जो जातक होते हैं उनका स्वभाव किस तरह का होता है। अब आगे हम चर्चा करेंगे छः से लेकर नौ अंक के जातकों के बारे में, उनका स्वभाव जानेंगे, उनका व्यक्तित्व किस तरह का होता है, इस विषय पर चर्चा करेंगे। तो मयंक जी, अगर छः नंबर के जातक की बात की जाए तो किस तरह के जो है वो स्वभाव होता है, किस तरह के वो व्यक्ति होते हैं, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
छः नंबर, छः नंबर अगर देखा जाए तो शुक्राचार्य जो हमारे हैं उनसे जो संबंधित है ये नंबर। छः नंबर का देखिए, चूँकि जो राजा हैं उनको अपना मैनेज करने के लिए हर तरह के लोगों की ज़रूरत होती है। आ, अच्छे लोग भी जो चाहिए कोई भी राज करने के लिए और जो बुरे लोग भी चाहिए। तो छः नंबर को हमेशा एक जो है बैड एडवाइज़र की तरह ही देखा जाता है। आ, इनकी लाइफ बहुत ही लग्जीरियस रहती है। इनकी ये अपोजिट जो सेक्स है उसकी तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड रहते हैं। इनको इनके पास जो पैसा की क्या नाम है कोई कमी नहीं रहती है। उसके ये काफ़ी अपनी लाइफ को हमेशा खुल के जीना चाहते हैं, बहुत ही जो लग्जीरियस लाइफ ही ये चाहते हैं। जो भी इनके पास ज्ञान भी होता है या जो भी ज्ञान भी अर्जित करते हैं उसको ये जो है मटेरियलिस्टिक चीज़ों में जो भी सी है उसमें इस्तेमाल करने की ही कोशिश करते हैं। ये ज़्यादा पैसे नहीं जोड़ पाते हैं। इनके पास जो भी पैसा रहता है ये उसको सिर्फ उपभोग की चीज़ों में ही इस्तेमाल करके उसका भोग करते हैं बेसिकली। इसके अलावा अगर छः नंबर के बारे में कहा जाए तो एक अच्छी क्वालिटी जो इनकी है ये फैमिली की तरफ काफ़ी डिवोटेड रहते हैं। ये जो बच्चों से काफ़ी प्यार करते हैं और फैमिली की तरफ हमेशा इनका एक जो झुकाव रहता है, एक इमोशनल जो एंगल फैमिली की तरफ ही इनका वो रहता है और हमेशा फैमिली को इम्पोर्टेंस देते हैं। ये ये जहाँ भी होंगे फैमिली को हमेशा इम्पोर्टेंस देंगे और ख़ास तौर पर बच्चों के साथ इनका बड़ा ही अच्छा तालमेल रहता है छः नंबर वालों का। ये है।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, छः नंबर के जातक किस तरह के होते हैं, किस तरह का स्वभाव होता है, कहीं ना कहीं शुक्राचार्य राक्षसों के जो गुरु हैं उनसे मयंक जी ने बोला कि उस तरह के स्वभाव के लोग होते हैं। लेकिन अब अगर चर्चा करें सात नंबर के जातक के बारे में तो किस तरह के स्वभाव होता है उनका, किस तरह के होते हैं, चलिए जानते हैं। जी मयंक जी।
जी ज्योति जी, आ, सात नंबर की अगर मैं बात करूं तो सात नंबर बेसिकली जो रिसर्चर्स के लिए कहा जाता है। आ, इनके ऊपर कहा जाता है जैसे कि जो राजा के बाद जो रानी आती हैं तो एक तरीके से जो रानी के जो अटेंडेंट्स हो गए या उनकी जो छाया आप एक तरीके से मान लीजिए वो रहती है उनके ऊपर। तो थोड़े बहुत इनको लाइफ में जो धोखा मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। इनको हमेशा जो है सचेत, हमेशा जो अलर्ट, हमेशा जो विजिलेंट रहने की बहुत ज़रूरत रहती है। क्योंकि ऐसा जो देखा गया है कि रानी के जो आसपास के जो लोग होते हैं वो हमेशा थोड़े से जो बात को यहाँ वहाँ करने वाले भी होते हैं, तो ये राज बहुत ज़्यादा अपने मन में दबा के नहीं रख पाते हैं।
इनको लेकिन ज्ञानी बहुत होते हैं, जो ज्ञान के पीछे जाएंगे, रिसर्चर बहुत होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, अपने राज को जो दबा कर रख लेते हैं कुछ हद तक। लेकिन चूंकि अगर मान लीजिए अगर वो प्रेशर, अगर जो है रानी के कुछ हैं गुप्तचर और उनके ऊपर जो राजा का प्रेशर आता है तो ऑब्वियसली वो टूट जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में वो राज कुछ कुछ हद तक दबा लेते हैं, लेकिन ज़्यादा जो लंबा वो नहीं खींच पाते किसी भी राज को। आ, पैसा इनके पास होता है, पैसा आता है इनके पास, लेकिन उतने जो मनी माइंडेड हम नहीं कहेंगे इनको। जो पैसे के मामले में ये ठीक है। ये चूँकि जो रिसर्चर हैं तो बहुत ज़्यादा ज्ञान की तरफ भी जाते हैं और, और जो किसी भी चीज़ में अगर इनका इंटरेस्ट होता है तो उसमें बहुत जो डीप तक जाते हैं ये।
जी तो बिल्कुल दर्शकों, एक से लेकर सात नंबर के जो जातक होते हैं, किस तरह का स्वभाव होता है, किस तरह का व्यक्तित्व होता है, हमें मयंक जी ने इसके बारे में बताया। और अब हम जानेंगे आठ नंबर के जातक और नौ नंबर के जातक जो होते हैं उनका स्वभाव किस तरह का होता है या किस तरह के वो होते हैं, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। जी मयंक जी।
जी ज्योति जी, आठ नंबर, आठ नंबर को अगर जो देखा जाए राजा की ही दृष्टि से तो आठ नंबर वाले राजा को हमेशा न्याय की भी ज़रूरत पड़ती है। राजा हमेशा न्याय का जो करने वाला एक आदमी उसके साथ होना ही चाहिए। तो आठ नंबर वालों को बेसिकली जो है जज के रूप में हम देख सकते हैं, बहुत ही जो संतुलित होते हैं, बहुत ज़्यादा जो है नॉलेजेबल होते हैं और इनके अंदर सबसे अच्छी खूबी क्या है कि ये जो भी बात स्पष्ट होती है उसको सामने रखते हैं, कभी भी किसी के भी जो है दबाव में नहीं आएंगे और बहुत अच्छे जो फैसले देने के लिए जो है माने जाते हैं। लोग इनको ज़्यादातर अपने एडवाइस लेने के लिए भी जो लोग अगर कह रहा हूँ अगर जो जज नहीं बन पाते हैं तो वो इनसे जो राय लेने के लिए भी होते हैं। इनका दिमाग बहुत तेज़ होता है। ये चूँकि ऑब्वियसली जो है नॉलेजेबल है तो ज्ञान तो जो ज्ञान का भंडार होगा इनके पास। जो सक्सेस इनको धीरे धीरे ही मिलती है, सक्सेस इनको एकदम से नहीं मिलती, क्योंकि ऑब्वियसली हम अगर उस चीज़ पर जो जाएं देखें तो जो जो जज है जब तक उसके उन फैसलों का एक पैमाना तय नहीं हो जाता, क्योंकि लोग उनको एक जो जज को लोग भी जज करते हैं ऑब्वियसली कि वो सही डिसीजन दे रहा है कि नहीं दे रहा है, तो इसी वजह से उनको जो सक्सेस मिलने में भले ही थोड़ा सा टाइम मिल सकता है, लेकिन वो अल्टीमेटली जो सक्सेस की तरफ जो बढ़ते हैं। लाइफ थोड़ी सी इनकी स्ट्रगलफुल रहती है आठ वालों की। आठ वालों की अगर बात की जाए तो इनकी लाइफ स्ट्रगल पूर्ण ही रहेगी।
अगर आठ नंबर है आप आ, के आप, अगर आपके उसमें तो आपको आपके पास जो प्रॉपर्टी होगी ही होगी, वो एक डेफिनेट है कि उनके पास प्रॉपर्टी होती ही होती है। आ, इनकी लाइफ में ये किसी भी पोस्ट पर रहे, चाहे ये बहुत ज़्यादा ऊपर ना जा पाए, लेकिन ये जहाँ भी रहेंगे वहाँ टॉप पर रहेंगे। चाहे किसी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जाएं या अगर जो नीचे भी हैं तो वो जिस जगह पर भी हैं वो वहाँ पर टॉप पे होंगे हमेशा। ये आठ वालों की विशेषता है।
जी।
आ, अब नौ पर आते हैं। नौ नंबर बेसिकली अब राजा के पास सिर्फ एक ही व्यक्ति की ही ज़रूरत जो बची वो है सेनापति। उसके लिए युद्ध कौन लड़ेगा, उसके लिए जंग के मैदान में कौन जाएगा, और वहाँ पर आता है नौ नंबर का रोल। नौ नंबर वाले एक तरीके से अगर कहा जाए तो बहुत ही जो है कि देशभक्त आप उनको जो बोल सकते हैं, धार्मिक बोल सकते हैं, डरते नहीं हैं किसी से भी। आ, उनका स्वभाव ही ऐसा है कि वो जो है दयालु होते हैं, आ, लेकिन अगर कुछ भी गलत हो रहा हो सामने तो उसको सहन नहीं कर पाते हैं। आ, किसी भी प्रकार से जो डर उनके अंदर जो नहीं है, डर की भावना उनके अंदर जो है बिल्कुल नहीं होती है। राजा के बहुत अच्छे सहायक के रूप में उनको माना, उनको जो कहा जा सकता है, वो जो लीडरशिप क्वालिटी उनके अंदर होती है, लेकिन एक up to a certain extent, लेकिन वो किसी के अंडर में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म मतलब क्या जो कर पाते हैं। नौ नंबर को जो numerology के हिसाब से सबसे ज़्यादा शुभ भी माना गया है, क्योंकि अगर जो देखा जाए कि तो सारी चीज़ें हमारी नौ नंबर के आसपास ही घूमती रहती हैं। जैसे कि नौ ग्रह हैं हमारे, नक्षत्र जो सत्ताईस होते हैं तो दो और सात मिला करके नौ हो गया। अगर हम कभी किसी से कुछ अच्छा काम करने के लिए भी कहते हैं तो हम 108 या 1008 इन शब्दों का, इन नंबरों का इस्तेमाल हम ज़्यादा करते हैं। तो अगर हम उनको भी जोड़ते हैं तो वो भी नौ नंबर पर ही आता है। हमारे चार जो भी जो युग रहे हैं हमारे, अगर हम जो मतलब जो शुरू करें कि सतयुग से, फिर द्वापर युग, फिर त्रेता युग, फिर अभी हम फ़िलहाल क्या कलयुग में हैं, इनका जो लेंथ हमारे शास्त्रों में लिखी हुई है वो भी नौ नंबर पर जाके ही ख़त्म होती है। तो नौ नंबर का एक विशेष योगदान है। नौ नंबर एक सबसे ज़्यादा जो शुभ नंबर माना गया है numerology में।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमने जाना कि एक से लेकर नौ नंबर के जो जातक होते हैं, किस तरह के जातक होते हैं, किस तरह का स्वभाव होता है, किस तरह के वो कार्य करते हैं।
और बहुत सारे दर्शक जो हैं वो हमें कार्यक्रम में मेल करते हैं जो जानना चाहते हैं अपने बारे में। एक मेल हमारे पास आया है और इनका नाम है हिमांशु। इनकी डेट ऑफ बर्थ है चौदह एक उन्नीस सौ अट्ठानवे और ये जानना चाहते हैं कि मैं पिछले चार सालों से नौकरी तो कर रहा हूँ लेकिन सेविंग नहीं हो पाती है, क्या कारण है और मेरा नंबर क्या कहता है, इसके बारे में जानना चाहते हैं।
आपने बताया चौदह एक अट्ठानवे।
जी।
जी, मुझे कुछ कैलकुलेशंस करनी होंगी इसके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। जी, तो हिमांशु जी बिल्कुल आपको मयंक जी बताएंगे कि क्या कहती है आपकी डेट ऑफ बर्थ और आपका आने वाला जो समय है वो किस तरह का रहेगा, लेकिन तब तक आप हमारे साथ हमारे कार्यक्रम में बने रहिए।
हिमांशु जी, हिमांशु जी की डेट ऑफ बर्थ चौदह जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे जो बताई आपने मुझे ज्योति जी। हिमांशु जी की पर्सनैलिटी पाँच है और डेस्टिनी सिक्स है। बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। अगर ये कहीं से भी इनको ऐसा लग रहा है कि इनके पास पैसा नहीं आ रहा है पिछले चार सालों से, इनसे कहिए कि आ, ये थोड़ा सा और पेशेंस रखें। इनकी कुंडली महायोग का निर्माण कर रही है। ये लाइफ में अब जो सफलताओं की बहुत ऊंचाइयों तक जाएंगे। आ, ये जिस भी फील्ड में जो भी काम कर रहे हैं ये वहाँ बहुत आ, अच्छे होंगे। ए, आ, इनको मेरे हिसाब से आ, आ, जो मुझे नहीं मालूम हिमांशु जी आ, जो क्या करते हैं, लेकिन इनको फैशन या मीडिया से रिलेटेड लाइन जो है इसमें इनको आ, जो काम करना चाहिए वो ये ज़्यादा अच्छा बनाएंगे। इनके पास आ, मतलब प्रॉपर्टी होगी ही होगी, आप इनसे जान लीजिए इनके पास प्रॉपर्टी होगी, मुझे नहीं मालूम अगर उनसे मेरी बात हो पाए तो।
जी जी।
अगर नहीं है तो बहुत जल्दी हो जाएगी इनके पास प्रॉपर्टी। और इनको अगर ऐसा कहीं से भी लगता है कि ये आ, कुछ अभी इनके साथ ठीक नहीं चल रहा है, क्यों, लेकिन मुझे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर फिर भी इनको लगता है तो ये एक आ, सिल्वर का कुछ आ, आ, जो पहन लें, अगर हो तो एक जो है मतलब सिल्वर स्ट्राइप की घड़ी ही ले लें, वॉच, वो पहनेंगे तो इनको जो भी अभी फ़िलहाल की है समस्या है, और ये इनका फेज़ बहुत ही टेम्प्रेरी फेज़ है इनका, अगर ऐसा है अभी तो, और ये आगे आने वाले समय में बहुत ऊंचाइयों तक जाने वाले हैं।
जी, तो बिल्कुल हिमांशु जी, आपको बताया मयंक जी ने कि आने वाला जो समय है वो बहुत ही बेहतर रहने वाला है, लेकिन आपको क्या कुछ उपाय करने हैं ये भी बताया। उपाय करें, नियम के अनुसार करें। आशा करते हैं कि जो भी समस्या परेशानी फिलहाल आपके जीवन में आ रही है, क्योंकि आने वाला समय आपका बहुत ही खूबसूरत होने वाला है, तो जो समस्या परेशानी आज के समय में आ रही है उससे निजात पाने के लिए आपको उपाय करने हैं। उपाय करें और फिर देखें कि किस तरह से जीवन की तमाम समस्याओं का, तमाम परेशानियों का समाधान होता है। तो मयंक जी, आप स्टूडियो में आए, आपने हमारे दर्शकों को बताया कि numerology के माध्यम से कैसे किसी भी व्यक्ति के स्वभाव के बारे में या किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में पता चलता है। तो इस तमाम जानकारी के लिए हमारा और हमारे दर्शकों को मार्गदर्शन करने के लिए और बताने के लिए कि, कि किस तरह का रहेगा उनका आने वाले समय, इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद ज्योति।
जी नमस्कार।